दोस्तों नमस्कार, आप सभी का स्वागत आपके अपने YouTube channel RNS education news में। दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं राजस्थान विधानसभा चुनाव। तो राजस्थान विधानसभा चुनाव 2023 आदर्श आचार संहिता यानी कि कोड ऑफ कंडक्ट कब लागू होगा। इसके अलावा साथियों राजस्थान सहित पाँच राज्यों में इसी साल चुनाव होने हैं नवंबर और दिसंबर के महीने में। तो आखिरकार आदर्श आचार संहिता कब लगने वाली है? आदर्श आचार संहिता एक बहुत मतलब विस्तृत विषय है, बहुत सारी चीज़ें आचार संहिता के अंदर नहीं की जा सकते हैं, बहुत वाइड इसकी मतलब व्याख्या है। अगर आपको आदर्श आचार संहिता के बारे में जानना है तो कम से कम 300 पेज का PDF file election commission of India के द्वारा उनकी वेबसाइट पर उपलब्ध कराया गया है, वो आप लोग पढ़ सकते हैं। तो आदर्श आचार संहिता राजस्थान सहित पाँच अन्य जो राज्य हैं उनमें कब लागू होगी ये बताने वाले हैं। ये सिर्फ राजस्थान का ही अपडेट नहीं है, और भी जो चार राज्य राजस्थान के अलावा बसते हैं उनमें आदर्श आचार संहिता यानी कि C O C code of conduct कब लागू होगा उसके बारे में बात करने वाले हैं। उससे पहले आप लोगों को बता दें कि इस साल कहां-कहां चुनाव होने हैं। तो दोस्तों मध्य प्रदेश एमपी में चुनाव होने हैं, राजस्थान, छत्तीसगढ़, तेलंगाना और मिजोरम, ये वो पांच राज्य हैं जहां पर इस साल चुनाव होने हैं। यानी कि इनका जो बिगुल है बज चुका है। राजनीतिक जो पार्टियां हैं वो अपनी तैयारी शुरू कर चुकी हैं। काफ़ी सारे जो राज्य हैं उनमें इलेक्शन के लिए जो लड़ने वाले उम्मीदवार हैं, कैंडिडेट्स हैं, उनकी सूचियां राजनीतिक पार्टियों ने जारी कर दी हैं। तो अब आदर्श आचार संहिता को लेकर के जो खबर है उस पर बात कर लेते हैं। फर्स्ट इंडिया न्यूज़ की जानकारी है कि पांच राज्यों में होने वाले विधानसभा चुनाव को लेकर बड़ी खबर है। सात या आठ अक्टूबर को हो सकता है विधानसभा चुनाव का ऐलान। यानी कि दोस्तों जिस दिन जिस दिन इलेक्शन कमीशन ईसी जो हमारा मुख्य चुनाव आयुक्त हैं, ठीक है, उनके द्वारा जब इलेक्शन कमीशन के द्वारा एक पीसी की जाती है, प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाती है, ठीक है, और वो नई दिल्ली में होगी प्रेस कॉन्फ्रेंस। अब उसके द्वारा प्रेस कॉन्फ्रेंस में चुनावी जो तारीखें हैं उनका ऐलान किया जाता है। जिस दिन इलेक्शन कमीशन की पीसी होगी, प्रेस कॉन्फ्रेंसिंग होगी, उस दिन जैसे ही इलेक्शन कमीशन पीसी करेगा उसी वक्त आदर्श आचार संहिता लागू हो जाती है, ठीक है। तो इलेक्शन कमीशन की जो पीसी है, प्रेस कॉन्फ्रेंस है, सात या आठ अक्टूबर को हो जाएगी और जैसे पीसी हुआ तुरंत आदर्श आचार संहिता लागू हो जाती है। उसमें बहुत सारे जो राइट्स हैं नेताओं के, मंत्रियों के, वो यहाँ पर एकदम नील हो जाते हैं, ठीक है। बहुत सारी वाइड चीज़ें हैं आचार आचार संहिता में। तो सात या आठ अक्टूबर को राजस्थान विधानसभा सहित पाँच जो अन्य राज्य होंगे उनमें एक साथ लगेगी और इसमें इलेक्शन कमीशन बताएगा कि भाई कौन से राज्य में कब चुनाव है, कितने चरणों में चुनाव है, दो में होंगे, एक में होंगे, तीन में होंगे। तो इस तरीके से सारा का सारा शेड्यूल बताया जाएगा। अगर दो चरणों में होंगे तो पहले चरण के जो फार्म है वो कब भरे जाएंगे, दूसरे चरण के कब भरे जाएंगे, कब कब क्या क्या होगा, वोटर्स किस तरीके से वोट करेंगे, जो पीएच जो वोटर्स हैं उनको क्या सुविधाएं दी जाएंगी, महिलाओं के लिए क्या सुविधा दी जाएंगी, कितने यहाँ पर जो पोलिंग जो बूथ है वो बनाए जाएंगे। तो ये सब इलेक्शन कमीशन की पीसी में शामिल होता है। तो सात या आठ अक्टूबर को यहाँ पर राजस्थान सहित पांच अन्य राज्यों की जो आदर्श आचार संहिता है वो लागू होगी, चुनाव की तारीखों का ऐलान होगा और उसी दिन यहाँ पर बता दिया जाएगा पूरा इलेक्शन का जो खाका है वो। संभवतः दोस्तों राजस्थान में जो चुनाव है नवंबर के अंत या दिसंबर के शुरुआती सप्ताह में कराए जा सकते हैं और आप लोग मान के चलिए दस या बारह दिसंबर के आसपास इन पांचों राज्यों में एक साथ चुनाव की गणना होगी, यानी कि पांचों राज्यों के नतीजे एक साथ आने वाले हैं। दस या बारह दिसंबर इनमें से दो आप लोग डेट मान सकते हैं। बाकी राजस्थान के चुनाव की मैं बात करूं तो नवंबर लास्ट या फिर दिसंबर के शुरुआती सप्ताह में। तो इस तरीके से जो है आप लोगों के जो चुनावी आदर्श आचार संहिता है सात या आठ अक्टूबर, ज़्यादा से ज़्यादा दस से पहले मान के चलिए आप लोग, यानी कि पंद्रह तारीख का आप लोग सुन पा रहे थे या कोई अपने कयास लगा रहा तो वो गलत है, क्योंकि पंद्रह तारीख में बहुत डिले होगा और इलेक्शन कमीशन नहीं चाहेगा कि वो शॉर्ट समय में तैयारियां करें, क्योंकि पंद्रह अक्टूबर से राजनीतिक पार्टियों को समय बहुत कम मिलेगा और कहाँ जहाँ दो तीन फेज में चुनाव होने हैं वहाँ पर दिक्कतें आएंगी। इलेक्शन कमीशन को भी, जो कैंडिडेट्स लड़ रहे हैं चुनाव उनको भी, राजनीतिक पार्टियों को भी, इसलिए पंद्रह तारीख तक आदर्श आचार संहिता नहीं जाने वाली, किसी भी सूरत में नहीं जाने वाली। ठीक है साथियों, तो ये जानकारी थी आप सभी के लिए। इस वीडियो को शेयर कर दीजिएगा। जय हिंद, जय भारत।